खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और एबीपी न्यूज को सब्सक्राइब कीजिए।
देश की पहली तिमाही जीडीपी घटकर पाँच फीसदी हो गई है और इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ पूर्व वित्त सचिव एस नारायण सर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। Sir, thank you so much for joining with us. And sir, पहला सवाल यही कि आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें जो तिमाही जीडीपी है वो अब घटकर पाँच फीसदी हो गई है, जो कि पिछले साल जो है आठ दशमलव दो फीसदी थी।
ऐसा है कि इकनॉमिक एक्टिविटी जो है तो कम तो हो रही है। ये हम देख रहे हैं कि ऑटो सेक्टर, फार्मास्यूटिकल सेक्टर, कई सेक्टर्स में और एफएमसीजी सेक्टर में इकोनॉमिक एक्टिविटी कम हो रही है। इसके कई कारण हैं। कुछ कारण तो बाहर के हैं कि internationally there is a slow down which is happening, और कुछ कारण हमारे अंदरूनी हैं जहाँ की कैसे कई पॉलिसी कारण भी हैं और कई बिजनेस और फाइनेंशियल कारण भी हैं। सो कई कारणों से, परंतु ये 5% होना हमारे लिए अच्छी बात नहीं है। हमें इसे जल्द जल्द से जल्द 6 और 7% तक उसे उठाने की सारी कोशिश करनी चाहिए।
सर, आप जैसे कह रहे हैं कि कम, कम से कम सात फीसदी तक उठानी जरूरत है, लेकिन क्या ऐसा कर, कर सकते हैं जिससे जो है इस जीडीपी को बढ़ाया जा सके?
पहला आ, मैं इसके, इसके दो राह बताऊंगा। पहला तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में है। अभी जो कल परसों जो अनाउंसमेंट्स हुई हैं, जैसे कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग में 100% एफडीआई और कई रिलैक्सेशंस जो ऑटोमोबाइल सेक्टर में दिए गए हैं, higher depreciation, continuing manufacture of the same vehicles, थोड़ा पोस्टपोनमेंट ऑफ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो दिए गए हैं, ये मैं समझूंगा कि इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री को आगे बढ़ाएंगी। और कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग और सिंगल, सिंगल ब्रांड रिटेल के जो सुविधाएं जो दी गई हैं, मैं समझूंगा कि कंज्यूम, कंज्यूमर के लिए कंजम्पशन बढ़ाने के अच्छे तरीके हैं। पर केवल इनसे ये, ये नहीं होगा और कई स्टेप्स लेनी चाहिए इनको, पर्टिकुलरली मैन्युफैक्चरिंग को ग्रो करना और स्किल्स डेवलपमेंट करना और एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करना। जब तक एम्प्लॉयमेंट का प्रोविजन नहीं होता है तब तक हमारी जीडीपी और कंजम्पशन और ग्रोथ 7% तक नहीं जा पाएगी।
राइट सर, सर आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी फैसला किया गया है कि जो दस बैंक है उन्हें अब मर्ज करके फोर एंटाइटल्स में जो है तब्दील कर दिया जाएगा। ये वाला जो कदम है आप किस तरह से देखते हैं और इसके फायदे क्या और नुकसान किस तरह से देखते हैं आप?
देखिए, मैं फायदे तो ये हैं कि अब जो है डिजिटल एज में 27 बैंकों की ज़रूरत नहीं है। अब सारे ट्रांजैक्शंस आप मोबाइल पर और डिजिटली कर सकते हैं, इसलिए इतने ब्रांचेस और इतने, इतने बैंकों की ज़रूरत है नहीं, तो मर्ज करना ठीक ही है। पर नुकसान ये है कि अभी ये बैंक्स क्या कहूँ कि ये प्रॉफिटेबल नहीं है। इनके एनपीएस बहुत हैं, इनके पेंडिंग इश्यूज बहुत हैं, इनके स्टाफ इश्यूज बहुत हैं। अब इनको मर्ज करने से आप balance sheet, total balance sheet में आप नुकसान ज़्यादा देखिएगा और रिकैपिटलाइजेशन का कॉस्ट ज़्यादा हो जाएगा। इसको एक बड़े मशीन को सुधारना, छोटे मशीन को सुधारने से कई गुना ज़्यादा डिफिकल्ट हो सकता है। तो मैं समझूंगा कि खाली नंबर आप दस पे ले आए या चार से ले आए, इससे कुछ ठीक नहीं होने वाला है। मैनेजमेंट कैपेबिलिटीज़ क्या हैं, फाइनेंशियल कैपेबिलिटीज़ क्या हैं, उनके नेट इंटरेस्ट मार्जिन क्या हो रहे हैं और उनकी डिजिटल कॉम्पिटेंस क्या है, ये सब देख के ही हम आगे देख पाएंगे। मैं मैं समझता हूँ कि ये प्लस और माइनस इसमें बहुत हैं, पर सरकार ने सोच समझ के ही ये किया होगा। अब स्टेट बैंक को जैसे उन्होंने मर्ज किया है, मर्ज करने के बाद स्टेट बैंक का परफॉर्मेंस तो ठीक ही हो रहा है, तो इसके बेसिस पर हम कह सकते हैं कि आगे शायद ये भी ठीक हो जाए।
जी सर। सर, साथ ही जिस तरह से आर्थिक संकट की बात जो है बार बार की जा रही है, विपक्ष लगातार सरकार को घेर रही है, आप किस तरह से देखते हैं, क्या वाकई इतना बड़ा जो है आर्थिक संकट देश में इस वक्त देखा जा रहा है?
नहीं, मैं नहीं समझता हूँ कि इसका एक सिंपल कारण यह है कि हमारी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है 18-20 परसेंट है जीडीपी की, और जो एग्रीकल्चर सेक्टर है इस बार भी मानसून ठीक ही हुए हैं, तो सोइंग ठीक है, तो इसका मतलब rural sector, agriculture sector and production sector ठीक ही चलेगा। और जो सर्विस सेक्टर है, सर्विस सेक्टर में परफॉर्मेंस इतना खराब नहीं हो रहा है। तो अगर सर्विस सेक्टर और एग्रीकल्चर सेक्टर को आप जोड़ कर देखें तो 70-80 परसेंट इकोनॉमी उसी रेट पर चल रहा है जैसा कि पिछले साल चल रहा था। ये सच है कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर स्लो हो गया है, ये भी सच है कि एम्प्लॉयमेंट जनरेशन बहुत स्लो हो गई है, ये भी सच है कि फाइनेंशियल सेक्टर में कई प्रॉब्लम्स आ चुके हैं। तो ये सब है, मैं समझता हूँ कि ये धीरे धीरे सुलझ जाएंगे।
चलिए, तो साफ तौर पर एस नारायण सर का कहना है कि जिस तरह से क्योंकि जीडीपी जो है वो कम हो गई है, ऐसे में जरूरत है इसे किसी तरह से सात फीसदी करने की और साथ ही मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और जो बेरोजगारी जो खास तौर पर मुद्दा है उन्हें कहीं ना कहीं जो है सुधारने की इस वक्त जरूरत है। कैमरा पर्सन एम वेंकटेशन के साथ पिंकी राजपुरोहित, एबीपी न्यूज, चेन्नई।